रासायनिक अभिक्रियाएँ कई प्रकार की होती हैं, जैसे संयोजन अभिक्रियाएँ, विस्थापन अभिक्रियाएँ, वियोजन अभिक्रियाएँ, संकलन अभिक्रियाएँ, अपघटन अभिक्रियाएँ आदि। आज हम इनमें से कुछ रासायनिक अभिक्रियाओं को करके देखेंगे, जैसे जिंक की Salphurik अम्ल के साथ अभिक्रिया, Barium Chloride के जलीय विलयन की Sodium Sulphate के जलीय विलयन के साथ अभिक्रिया, Amoniyam Chloride का ऊष्मीय अपघटन। इन अभिक्रियाओं को करके हम ये पता लगाएँगे कि ये किस प्रकार की अभिक्रियाएँ हैं। आइए सबसे पहले हम जिंक धातु की तनु Salphurik अम्ल के साथ अभिक्रिया करते हैं। जिंक धातु तनु Salphurik अम्ल के साथ अभिक्रिया करके Zinc सल्फेट व हाइड्रोजन गैस बनाता है। हम जानते हैं कि हाइड्रोजन एक अधातु है। इस अभिक्रिया में एक धातु द्वारा एक अधातु का उसके यौगिक H2SO4 से विस्थापन हुआ है, अतः यह अभिक्रिया एकल विस्थापन अभिक्रिया का एक उदाहरण है। इस प्रयोग के लिए हमें कुछ सामग्री की आवश्यकता होगी जो इस प्रकार है: तनु Salphurik अम्ल, जिंक धातु की कुछ कणिकाएँ, लाल व नीले लिटमस पत्र, परखनली और एक मोमबत्ती। अब हम प्रयोग शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक शुष्क परखनली लेते हैं और इसमें हम स्पैचुला की सहायता से जिंक धातु के कुछ टुकड़े डालते हैं। अब इस परखनली में हम थोड़ी मात्रा में तनु Salphurik अम्ल डालते हैं। हम देखते हैं कि अभिक्रिया मिश्रण से बुदबुदाहट के साथ गैस निकलना शुरू हो गई है। आइए इस गैस के गुणों का पता लगाते हैं। सबसे पहले हम परखनली से निकलने वाली गैस का रंग देखते हैं। हम पाते हैं कि यह गैस रंगहीन गैस है। फिर गैस की गंध परखने के लिए हम अपनी हथेली से गति देकर गैस को अपने नाक की तरफ दिशा देते हुए लेके आएँगे। हम, हम पाते हैं कि यह गैस गंधहीन गैस है।
अब हम कांच की नली के मुंह पर बारी-बारी से गीले किए हुए लाल व नीले लिटमस पत्र को लाते हैं। हम लाल लिटमस पत्र लेते हैं, इसे हम जल में डालकर गीला कर लेते हैं और परख नली के मुंह पर रखते हैं। हम देखते हैं कि लाल लिटमस पत्र पर कोई भी प्रभाव नहीं हुआ है, अर्थात इसके रंग में कोई परिवर्तन नहीं आया है।
बता दीजिए।
अब हम नीला लिटमस पत्र लेते हैं और उसे भी हम जल में डालकर गीला कर लेते हैं और इसे हम परख नली के मुंह पर रखते हैं। हम देख रहे हैं कि नीले लिटमस पत्र पर गैस का कोई प्रभाव नहीं पड़ा है, अर्थात इसके रंग में कोई परिवर्तन नहीं आया है। अतः हम कह सकते हैं कि यह एक उदासीन गैस है। आइए अब इस अभिक्रिया में बनी हाइड्रोजन गैस का दहन परीक्षण करते हैं। हम देखते हैं यह गैस पट ध्वनि के साथ जलती है, अतः यह अति ज्वलनशील गैस है। इस प्रयोग में हमने देखा कि जिंक और सल्फ्यूरिक अम्ल की रासायनिक अभिक्रिया से जो गैस उत्सर्जित हुई वह हाइड्रोजन गैस है, जो कि एक रंगहीन, गंधहीन, उदासीन व अति ज्वलनशील गैस है। इस अभिक्रिया से जिंक सल्फेट भी बनता है, जो जलीय विलयन के रूप में रहता है। इस प्रयोग के दूसरे भाग में हम Barium Chloride के जलीय विलयन और Sodium Sulphate के जलीय विलयन के बीच अभिक्रिया का अध्ययन करते हैं। जब Sodium Sulphate के जलीय विलयन में Barium Chloride का जलीय विलयन मिलाया जाता है तो बेरियम सल्फेट का सफ़ेद अवक्षेप बनता है। इस अभिक्रिया में Sodium Chloride भी बनता है, जो जल में घुलनशील होने के कारण विलयन रूप में ही रहता है। इस अभिक्रिया का समीकरण हम इस प्रकार लिख सकते हैं। इस अभिक्रिया में Sodium Sulphate से सल्फेट आयन तथा Barium Chloride से क्लोराइड आयन परस्पर विस्थापित होते हैं, अतः यह एक द्विविस्थापन रासायनिक अभिक्रिया है। इस प्रयोग के लिए हमें जो सामग्री चाहिएगी वह इस प्रकार है। दो परख नलियाँ, एक मापक सिलेंडर 50 मिलीलीटर, Barium Chloride का जलीय विलयन तथा Sodium Sulphate का जलीय विलयन। इस अभिक्रिया में सल्फेट आयन तथा क्लोराइड आयन आपस में स्थान परिवर्तन करते हैं तथा सोडियम आयन और बेरियम आयन आपस में स्थान परिवर्तन करते हैं। अतः यह एक द्विविस्थापन रासायनिक अभिक्रिया है। आवश्यक सामग्री: दो परखनलियाँ, एक छोटा मापक सिलेंडर 50 मिलीलीटर, Barium Chloride का जलीय विलयन तथा Sodium Sulphate का जलीय विलयन की आवश्यकता पड़ेगी। आइए अब हम प्रयोग शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक परखनली में जिस पर हमने ए अंकित किया हुआ है उसे हम लेते हैं और उसमें हम लगभग तीन मिलीलीटर Sodium Sulphate डालते हैं। अब हम दूसरी परखनली लेते हैं जिस पर हमने बी अंकित किया हुआ है, उसमें हम Barium Chloride का थ्री मिलीलीटर विलयन डालते हैं, लगभग थ्री मिलीलीटर विलयन डालते हैं। अब हम परखनली ए लेते हैं जिसमें हमने Sodium Sulphate लिया है और परखनली बी जिसमें हमने Barium Chloride लिया है। अब हम परखनली ए का विलयन परखनली बी में धीरे-धीरे डालते हैं। अब हम परखनली बी को धीरे-धीरे हिलाते हैं और अच्छे से मिश्रित करते हैं और उसमें होने वाले परिवर्तन को देखते हैं। हम देखते हैं कि परखनली बी में सफ़ेद रंग का अवक्षेप बन जाता है। इस प्रयोग के द्वारा हमने जाना कि जलीय विलयन में आयनों का आदान-प्रदान होने से रासायनिक अभिक्रियाएं होती हैं और नए उत्पाद बनते हैं। इस प्रकार अभिक्रियाओं को विस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। अब इस प्रयोग की तीसरी अभिक्रिया Amoniyam Chloride के ऊष्मीय अपघटन का अध्ययन करते हैं। Amoniyam Chloride को जब किसी खुले पात्र जैसे चीनी प्याली में गर्म करने पर वह हाइड्रोजन क्लोराइड गैस व अमोनिया गैस में विघटित हो जाती है। इस प्रकार इस अभिक्रिया के रासायनिक समीकरण को हम इस प्रकार लिखते हैं। यह एक अपघटन अभिक्रिया का उदाहरण है। इस प्रयोग के लिए हम लेते हैं Amoniyam Chloride, मेसलर अभिकर्मक, नीला लिटमस पत्र, त्रिपाद स्टैंड, तार की जाली, चीनी प्याली और एक कीप। सबसे पहले हम चीनी प्याली में लगभग पाँच ग्राम Amoniyam Chloride लेते हैं।
और हम गैस बर्नर को ऑन कर लेते हैं और इसके ऊपर हम तार की जाली रखते हैं और चीनी प्याली जिसमें हमने लगभग पाँच ग्राम Amoniyam Chloride लिया है उसे रखते हैं और इसके ऊपर हम कीप को उल्टा रख देते हैं और इसे अब हम बर्नर की ज्वाला में धीरे-धीरे गर्म करते हैं। कीप की नली से बाहर निकलने वाली गैस की जांच के लिए हम एक नेसलर अभिकर्मक में भीगा हुआ फिल्टर पत्र ले जाते हैं। हम देखते हैं कि नेसलर अभिकर्मक से भीगे फिल्टर पत्र का रंग हल्का भूरा हो चुका है, जो कि अमोनिया के बनने को दर्शाता है। अब हम एक भीगा हुआ नीला लिटमस पत्र कीप की नली के पास ले जाते हैं। आप देख सकते हैं कि नीला लिटमस पत्र लाल हो जाता है, जो कि हाइड्रोजन क्लोराइड गैस के बनने को दर्शाता है। अब हम बर्नर को बंद कर देते हैं। इस प्रयोग में हमने देखा कि Amoniyam Chloride का ताप द्वारा विघटन कर अमोनिया तथा हाइड्रोजन क्लोराइड गैस उत्पन्न होती है। अतः यह अभिक्रिया अपघटन की अभिक्रिया का एक उदाहरण है। आज के इस प्रयोग में हमने जो देखा उसे हम फिर से दोहरा लेते हैं। पहले प्रयोग में हमने देखा कि एकल विस्थापन दर्शाने वाली रासायनिक अभिक्रिया को समझा तथा अभिक्रिया के गैसीय उत्पाद हाइड्रोजन गैस के गुणों का अध्ययन किया। दूसरे प्रयोग में हमने जाना कि Sodium Sulphate व Barium Chloride के जलीय विलयनों में के बीच अभिक्रिया एक द्विविस्थापन अभिक्रिया है, जिसके फलस्वरूप Barium Sulphate का सफ़ेद रंग का अवक्षेप व Sodium Chloride बनते हैं। और प्रयोग के तीसरे भाग में हमने देखा कि Amoniyam Chloride का ताप द्वारा विघटन कर अमोनिया तथा हाइड्रोजन क्लोराइड गैस उत्पन्न होते हैं। अतः यह रासायनिक अभिक्रिया अपघटन की अभिक्रिया का एक उदाहरण है।